Mamata Banerjee जो है ना, एक खेली खिलाए खिलाड़ी है। वो समझती है कि मैं कुछ भी कर लूँ, I am above the law, nobody can touch me, nobody have the guts to do anything against me. ये उसकी एक बड़ी मिसकंसेप्शन रही है, though she was successful in doing this things. जितनी मारकाट कम्युनिस्ट के टाइम में होती थी उससे ज़्यादा मारकाट अब कर रही है। वहाँ पर जो है इस समय लॉ एंड ऑर्डर की situation at the lowest ebb है, बहुत बुरी हालत है। जो Mamata Banerjee है वो इतनी ढीठ है। जब मैं पेपरों में पढ़ रहा था आज से दस बारह दिन, कहीं लिखा होता हत्यारन, कहीं लिखा होता पापिन, कहीं लिखा होता राक्षसनी, पता नहीं कहीं इतने इतने उनके खिलाफ वर्ड करते थे। अब मुझे लग रहा है कि वो सारे कर उसके ऊपर वाजिब बैठते हैं। Mamata Banerjee कहने को तो वह ब्राह्मण है, पुजारी की बेटी है, पूरा कर्मकांड जानती है और स्टेज पर खड़े होकर के पूरा चंडीपाठ भी पढ़ के सुनाती है, पर एट द सेम टाइम वो मदरसों में जाती है, मस्जिदों में जाती है, अपना बाकायदा बुर्का ओढ़ करके जाती है, उनके पूरे पूरे कामों में पार्टिसिपेट करती है। और कहीं पर भी अगर मान लो हिंदू रिलीजन के अंदर कोई फंक्शन होता है, कोई सेरेमनीज होती हैं, जो उनके प्रोफेशन प्रोसेशन वगैरह निकलते हैं, उनको बैन कर देती है। और वहाँ ये कहती कि आपको जय श्री राम बोलेंगे तो आपको एफ आई आर करा के आपको थाने में जमा करा दे, वो जेल भिजवा दूंगी आपको।
नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। तो जिस तरीके से बंगाल में लगातार Mamata Banerjee की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, एक और जहां Supreme Court लगातार Mamata Banerjee पर एक के बाद एक कड़ी फटकार लगा रहा है, तो वहीं हाई कोर्ट से भी Mamata Banerjee को तमाम तरह की फटकार लगाते हुए उनसे कई सवाल जवाब किए जा रहे हैं। और इसी को लेकर बंगाल की स्थिति को लेकर हमारे साथ यहाँ पर आज, अ, एडवोकेट वरिष्ठ वकील हमारे साथ विमलेश जी मौजूद हैं, जिनसे हम सीधे बातचीत करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे जो बंगाल में लगातार ताज़ा घटनाक्रम बने हुए हैं और लंबे समय से कयास लगाए जा रहे हैं कि बंगाल में बहुत जल्द हो सकता है कि राष्ट्रपति शासन लगाया जाए। तो हम सीधे इनसे बातचीत करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि अब आखिरकार जो बंगाल में स्थितियां बहुत ज़्यादा विकट होती जा रही हैं, इसको लेकर कब बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। तो विमलेश जी, जिस तरीके से सर लगातार पश्चिम बंगाल में जो हालात हैं बहुत ज़्यादा विकट होते जा रहे हैं सर, हालांकि Supreme Court और हाई कोर्ट इस पर अपनी नज़र बनाए हुए हैं, लेकिन ऐसे में जो लंबे समय से हम ये कयास लगा जा, लगा रहे थे कि बहुत जल्द बंगाल की स्थिति को देखते हुए बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाया जाएगा, सर आपका समीकरण क्या कहता है, क्योंकि आप वरिष्ठ वकील हैं, आप कानूनी दांव-पेंच बहुत अच्छे बेहतर तरीके से जानते हैं, तो सर आपको क्या लगता है कि बंगाल में कब तक राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है?
देखिए, imposition of president rule under 356 is a executive act, एक प्रशासनिक कार्य है जो कभी भी कोई भी कर सकता है। उसके लिए एक रिक्वायरमेंट जो है कि पर-, जो वहाँ का गवर्नर होता है, he should give a report to the president of India कि वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर, उस पर्टिकुलर स्टेट में लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम है, वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन जो है it is not being properly implemented.
परंतु उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं बाद में, that has to be considered before the executive of the country imposes that president rule in that particular state. क्योंकि मोस्टली देखा गया है कि Supreme Court की कुछ और व्यूज़ होते हैं, सरकार के कुछ और व्यूज़ होते हैं, अपोजिशन के कुछ और व्यू होते हैं, मीडिया किस बात को किस तरह से उछालती है उसको Supreme Court के जजेस किस तरह से टेकअप करते हैं ताकि बाद में कॉम्प्लिकेशंस ना खड़ी हो। सेकेंड थिंग, जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर नहीं, मैं ये कहता हूँ it's a union of the states. Our country is a union of the different states, जहाँ स्टेट्स के फंक्शन अलग है और यूनियन के फंक्शन अलग है। यूनियन का मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट। तो एक कोऑर्डिनेशन रखने के लिए कुछ स्टेट्स को पावर दी गई है, परंतु यूनियन ऑफ India यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावर दी गई जिससे कि वो सारे जो स्टेट्स हैं उसको यूनि-, यूनियन का एक पार्ट बना के रख सकें। इसलिए ये 356 that is the provision of imposing the president rule in a particular state के अलावा भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास बहुत सारे तरीके हैं जिससे कि वो एक स्टेट गवर्नमेंट को ये फोर्स कर सकती है कि they should maintain a proper law and order and they should abide by the provision of the constitution of India. वही चीज़ इस केस के अंदर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया है। They have issued the notices 256, 257 और सब्सिक्वेंट जो आर्टिकल्स हैं उसके तहत इन्होंने स्टेट गवर्नमेंट को नोटिस इशू किए। They have called for the reports also. उसके बावजूद जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, जैसे एन एच आर सी है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, जैसे आपका national commission for scheduled caste and scheduled tribe, जिस तरह से national commission for women and child welfare, national commission for child protection act जो उनके राइट्स हैं, इस तरह there are so many organisation, national आपके इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, there are so many central agency which can also do their work so that the law and order can be maintained. उसके अलावा भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अपनी फोर्सेस हैं, जैसे सी आर पी एफ है, सी एस, दूसरी फोर्सेस भी हैं जिसको हम पैरामिलिट्रिकल फोर्सेस कहते हैं, जिसको भेज करके अगर वो समझते हैं वहाँ पे सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, they can intervene. उसके बावजूद भी गवर्नर को भी इतनी पावर है कि वो एक आर्मी को भी एज स्टैंड बाई बुला सकता है। इस केस में क्या हुआ है, ये जो आपका है public violence prior to election and after election, you can say this is a pre-election violence and post-election violence. It is a practice with the West Bengal state right from our Independence Day.
जब हमारा देश आज़ाद हुआ उससे लेके और आज तक जब भी इलेक्शन होते हैं West Bengal के अंदर, उससे पहले वायलेंस होती है, उसके बाद वायलेंस होती है और इलेक्शन के दौरान भी वायलेंस होती है। और मैं तो कहता हूँ, I, I salute our Prime Minister of India Mister Narendra Modi that जो उनकी सुपरविजन में इलेक्शन हुए हैं, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ India है, that is under the supervision of Prime Minister, though it's a statutory body. Minimum possible, अगर आप पूरा डाटा देखें तो 1951 से लेके आज तक का सबसे कम कैजुअलिटी जो है इस बार हुई है, चाहे वो प्री इलेक्शन वायलेंस कह लीजिए, चाहे इलेक्शन वायलेंस कह लीजिएगा, चाहे पोस्ट इलेक्शन वायलेंस कह लीजिए। इलेक्शन के दौरान राउंड अबाउट 140 जो वर्कर्स थे of a particular political party, they were killed. उसके बाद में राउंड अबाउट 20 जो कैजुअलिटी हुई, that also pertains to a particular political party. तो ये जो मिला करके मेरे ख्याल से लगभग 200 कैजुअलिटी इस बार हुई हैं, जो कि 200 कैजुअलिटी बहुत कम है। अगर आप इसे कंपेयर करेंगे 16 से या उससे पहले कंपेयर करेंगे या 19 में जब लोकसभा के इलेक्शन तब से कंपेयर करेंगे तो बहुत कम है इसके अंदर। परंतु मेरा सवाल ये है, क्या violence by the worker of a particular political party, whether he comes in the power or he loses the elections, should be allowed or should not be allowed? यानी कि अगर मान लो मेरी पॉलिटिकल पार्टी है, I belong to the TMC, क्या टीएमसी को ये फंडामेंटल राइट दे दिया संविधान के अंदर कि तुम्हारे अलावा यहाँ पर कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जो कि आपके अलायंस का हिस्सा ना हो आकर के इलेक्शन नहीं लड़ सकती? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर स्टेट के अंदर मान लो 4 करोड़ अगर हमारी पॉपुलेशन है, क्या 4 करोड़ को ये बाइंडिंग है या उनकी ड्यूटी बनती है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, या कोई ऐसा डायरेक्शन इसको इशू स्टेट कर सकती है कि आप सब मिलकर के एक पर्टिकुलर पार्टी को वोट देंगे, अगर आप इस पर्टिकुलर पार्टी को वोट नहीं दिया, किसी और पार्टी को वोट दिया, then you have to face the consequences. तो ये इस समय आपके टीएमसी में करवाया गया है। West Bengal के जो प्रॉब्लम हुई है वो इसलिए हुई है कि जो टीएमसी है, तृणमूल Congress को हम बोलते हैं, that is basically a Congress, उससे टूट कर बनी है, फिर दोबारा जुड़ी है, फिर टूट के बनी है, फिर BJP से मिली, फिर BJP से पास हुई है। यानी कि इट्स ए अपॉर्चुनिस्ट पार्टी। जो उसके नेता हैं Mamata Banerjee, कहने को तो वह ब्राह्मण है, पुजारी की बेटी है, पूरा कर्मकांड जानती है और स्टेज पर खड़े होकर के पूरा चंडीपाठ भी पढ़ के सुनाती है, पर एट द सेम टाइम वो मदरसों में जाती है, मस्जिदों में जाती है, अपना बाकायदा बुर्का ओढ़ करके जाती है, उनके पूरे पूरे कामों में पार्टिसिपेट करती है। और कहीं पर भी अगर मान लो हिंदू रिलीजन के अंदर कोई फंक्शन होता है, कोई सेरेमनीज होती हैं, जो उनके ये प्रोफेशन प्रोसेशन वगैरह निकलते हैं, उनको बैन कर देती है। और वहाँ ये कहती कि आपको जय श्री राम बोलेंगे तो आपको एफ I R करा के आपको थाने में जमा करा दे, वो जेल भिजवा दूंगी आपको। सेकुलर स्टेट के अंदर हमारा संविधान सेकुलर स्टेट का है। सेकुलर स्टेट का मतलब है कोई स्टेट को किसी भी धर्म से कोई लेना देना नहीं है। Involve itself into any religion, whether it's a Hindu, it's a Christian, it's a.
बिल्कुल विंदलेश जी, आपसे मेरा ये भी सवाल है, हालांकि, अ, कब तक राष्ट्रपति शासन लगेगा ये देखने वाली बात होगी, लेकिन इसी बीच सर जिस तरीके से Mamata Banerjee की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, क्योंकि Supreme Court अब जो सीबीआई से जो याचिका दाखिल की गई थी, लगातार सीबीआई को काम करने से रोका जो जा रहा था, लगातार उस पर दबाव जो बनाया जा रहा था, उसको लेकर भी Supreme Court ने साफ तौर पर Mamata Banerjee को फटकार लगाई है और ये कहा है कि अब सीबीआई पर स्वतंत्र है मुख्यमंत्री और कानून मंत्री जो लगातार इस पूरी जाँच को, जो ना, जो नारदा केस घोटाले का मामला जो चल रहा है सर बंगाल में, इसको लेकर अगर कोई भी टीएमसी के बड़े पद के नेता कोई भी दबाव बनाते हैं तो सीबीआई स्वतंत्र है उन पर कार्रवाई करने के। तो साफ तौर पर Mamata Banerjee की मुश्किल यहाँ पर बढ़ती हुई ही दिखाई पड़ रही हैं। हालांकि लगातार तमाम झूठे सबूत वो सामने लेकर आने की कोशिश जरूर कर रही हूँ कि उनके टीएमसी के नेता, आ, बेकसूर हैं, लेकिन साफ तौर पर यहाँ पर एक बार फिर से ममता को बड़ा झटका लगा है Supreme Court से।
देखिए, Mamata Banerjee जो है ना, एक खेली खिलाए खिलाड़ी है। वो समझती है कि मैं कुछ भी कर लूं, I am above the law, nobody can touch me, nobody have the guts to do anything against me. ये उसकी एक बड़ी मिसकंसेप्शन रही है, though she was successful in doing this things. आप उसका पूरा कैरियर लेके देख लीजिए, 2008 से ले लीजिएगा आप, जब से वो Politics में एक्टिव आई है तब से उसने क्या-क्या कांड किए, कैसे किए। उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी को धक्का दे करके अपने आप पावर में बैठी थी। जो काम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India करती थी वहां पर, वही काम वो कर रही है इस समय। जितनी मारकाट कम्युनिस्ट के टाइम में होती थी उससे ज़्यादा मारकाट अब कर रही है, क्योंकि उसको एक विश्वास है कि कम्युनिस्ट पार्टी ने 30 साल यहाँ पे राज किया है, किसके बल पे, कि एक डर के मारे। उसने पूरे अपनी स्टेट के अंदर एक फियर साइकोसिस इतना ज़्यादा इनकलकेट कर दिया था पब्लिक के अंदर, किसी भी पब्लिक के आम आदमी में इतनी हिम्मत नहीं होती थी वो कम्युनिस्ट पार्टी के खिलाफ बोल दे। इसी तरह से एज ऑन डेट आल्सो किसी की वहाँ पे हिम्मत नहीं थी कि जो ये कह दे कि मैं Mamata Banerjee को या उसकी पार्टी को वोट नहीं दूंगा। वहाँ पर कट मनी, और हर चीज़ के अंदर जब तक वहाँ के एमएलए की या वहाँ पे एक जो पब्लिक का या टीएमसी का कार्यकर्ता ना, उसकी मर्जी बिना पत्ता नहीं हिलता और हर कार्य के लिए उसको पैसा दिया जाता है, उसके बाद में वो कार्य करा जाता है, वरना नहीं होता है। तो इस केस में जो है, इस केस में मैंने ये कहना है कि वहाँ पर जो है इस समय लॉ एंड ऑर्डर की situation at the lowest ebb है, बहुत बुरी हालत है।
सर, राष्ट्रपति शासन कब तक लगेगा?
अगर आप गवर्नर की रिपोर्ट देखें तो गवर्नर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, कितनी बार रिपोर्टें भेज चुके हैं और वो फील्ड पर भी गए हैं। जब वो देखा सारी औरतें उनके बेचारे पैरों पकड़ रही है, रो रही हैं कि साहब हम तबाह हो गए, हमारी बेटी जो बेटी हैं बच्चों के साथ बलात्कार किया गया, उनको मारा गया है, नंगी करके लुटाया गया उन सड़कों के ऊपर, हमें मारा गया है, अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे साल की औरतों का साथ उनका खून कर दिया गया है और हमारे घर जला दिए गए हैं, हम घर से बाहर नहीं निकल सके, कई लोग तो उस घर के अंदर ही जल के, हम बड़ी मुश्किल से अपना जान बचा करके लगभग दस पंद्रह हज़ार आदमी शरण लेने के लिए असम में आए, हमें बचाइए आप किसी तरह। और ये शायद हमारी हिस्ट्री में पहला मौका है जबकि एक गवर्नर जो कि स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, वो रो रहा है बेचारा देख करके, कहता है throughout my career I haven't seen such a drastic condition of a state where the people are crying and weeping like this on the atrocity of the state sponsored. ये जो वहाँ पे वायलेंस हुई है, इट्स ए स्टेट स्पॉन्सर्ड। आपको पता होगा इलेक्शन के दौरान के अंदर Mamata Banerjee खुलेआम कहा था कि ठीक है, दो दिन के बाद मैं आपसे पूछूंगी, ये जो आप कर रहे हैं ना, दो दिन के बाद आपसे मैं जवाब मांगूंगी। तो दैट वाज ए थ्रेट जिसको कि Mamata Banerjee ने इम्प्लीमेंट किया है, क्योंकि Mamata Banerjee को ये उम्मीद नहीं थी कि BJP है पॉलिटिकल पार्टी, वो तीन सीटों से सत्तर सीटें ले जाएगी। वो सोची थी शायद तीन से दस बारह सीटें आएंगी, काम चल जाएगा। पर जब उसको पता लगा अठहत्तर सीटें इनकी आ गई and it is one of the opposition party, biggest opposition party, तब उसके अंदर इतना ज़्यादा ईगो जो था उसका हर्ट हुआ, उसने एक ओपन चैलेंज दे दी है BJP के वर्कर्स को और अपने वर्कर्स को इतनी छूट दे दी है कि वो कुछ भी कर सकते हैं। मुझे उसको देख करके जो हमारा उन्नीस सौ छियालीस के अंदर शराब Modi जो था उस समय, उसने क्या कहा था कि उस समय वहाँ पर हिंदू मुस्लिम के रायट्स हो रहे थे। किस बात पे हो रहे थे कि उन्होंने कहा था बंगाल को हम एक इस्लामिक कंट्री बनाएंगे, इसको पाकिस्तान का हिस्सा है, ये पाकिस्तान बनेगा। वो वहाँ का सीएम होता था, मुस्लिम था, सबको पता है, कट्टर मुस्लिम था वो। और उसने क्या किया, जितने भी वहाँ पे आ, ए, पुलिस थी उस सबको छुट्टी दे दी और मुसलमानों को छूट दे दी थी कि जितने हिंदू मार सकते हैं मारें। और वहाँ इतना कत्लेआम उसने करवाया था। जब मैं देखता हूँ हालात तो आज के, तो मुझे वही सोहराब जो उस दिन का, ए, Modi था वो मुझे आज याद आ रहा है।
और उसके बाद में महात्मा गांधी जी जब बहुत लोग वहाँ पे हिंदू मारे गए, जैसे हिंदुओं ने रिवोल्ट किया और महात्मा गांधी वहाँ पर आ गए और वो शराब Modi उसके सामने टीके उसके घर के अंदर और लोगों के सामने उसको बुलाकर माफ़ी मंगवाई और उसके बावजूद भी उसने जैसे ही वहाँ से गांधी जी वापिस आए वही कार्ड दोबारा उसने किया। तो वही बात यहाँ पर है। I don't rely upon the statement given by the Mamata Banerjee. Whatever she says, she says is momentary gain करने के लिए, otherwise he is always a appeasement policy. जितनी Congress ने अपीजमेंट नहीं करी उससे दस गुना अपीजमेंट आपकी Mamata Banerjee करती रही। जहाँ तक तीन सौ छप्पन लगाने का सवाल है तो हमें देखना है कि बड़े कूल माइंडेडली, बड़े पेशेंसली हम लोगों ने इसमें काम करना होता है। We can not act in a haphazard manner. जब वो सिचुएशन बिल्कुल एक सफिशिएंटली रीजनेबल आ जाएगी जिसके अंदर हम सोचते हैं कि even the Supreme Court will not intervene if we impose the president rule over here. अब देखिए as on date Supreme Court के अंदर एक तो एस एल पी फाइल करी थी आपके CBI वालों ने against the decision of the two जजेस, और उसके बाद में दो पी I L और लगी हुई है वहाँ पर, जिसमें कि ये जो पोस्ट इलेक्शन वायलेंस है इसके ऊपर लगाई गई थी। और उन तीनों के अंदर जो ऑब्जर्वेशन Supreme Court की है against the state government Mamata Banerjee बहुत ही एडवर्स है। अगर मान लो मैं सीएम होता, I could have resigned it immediately कि ऐसे अगर मुझे फटकार पड़ेगी कोर्टों से तो मेरा स्टेटस क्या है। परंतु उसके बावजूद भी जो Mamata Banerjee है वो इतनी ढीठ है। जब मैं पेपरों में पढ़ रहा था आज से दस बारह दिन, कहीं लिखा होता हत्यारन, कहीं लिखा होता पापिन, कहीं लिखा होता राक्षसनी, पता नहीं कहीं इतने इतने उनके खिलाफ वर्ड करते थे। अब मुझे लग रहा है कि वो सारे कर उसके ऊपर वाजिब बैठते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर प्रेसिडेंट वहाँ पे लगाना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट इसके लिए बिल्कुल तैयार है, पर वो ये कहना है उसका लेट द अप्रोप्रिएट टाइम या अप्रोप्रिएट सिचुएशन।
बिल्कुल अप्रोप्रिएट टाइम आना बहुत ज़रूरी है। हमारे साथ विंद्रेश जी, जिनका साफ तौर पर कहना था कि बंगाल में जो प्रायोजित हिंसा की गई है इसकी चेतावनी हालांकि Mamata Banerjee चुनाव से पहले ही दे चुकी थी, जिसको लेकर अब लगातार बंगाल में हिंसा का तांडव किया जा रहा है। हालांकि बहुत जल्द बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाया जाएगा, जो वाकई वर्तमान स्थिति को देखते हुए बंगाल की बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन फिलहाल आप इन तमाम मुद्दों को लेकर क्या अपनी राय रखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। नमस्कार।